हेलो दोस्तों, myself doctor Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम जानेंगे what is the treatment of the sinus problem, क्या है साइनस प्रॉब्लम का मैनेजमेंट। दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे अनेक आने वाले उपयोगी वीडियोस की आपको जानकारी समय-समय पे मिलती रहे। दोस्तों साइनस समस्या एक बड़ी ही कॉमन समस्या है, क्योंकि ये जो आपको जो नोज एलर्जी रहती है उसके कारण साइनस समस्या डेवलप होती है। जैसे प्रीवियस वीडियोस में हमने डिस्कस किया था क्या है साइनस प्रॉब्लम। दोस्तों जब कोई पेशेंट साइनस प्रॉब्लम लेके आता है तो उसके सिम्टम के बेस के ऊपर और जो है उसके कुछ फर्स्ट उसका डायग्नोसिस कंफर्म करने के लिए कुछ इन्वेस्टिगेशंस कराए जाते हैं। आ, दोस्तों एक इन्वेस्टिगेशन है पहला नेजल एंडोस्कोपी। नेजल एंडोस्कोपी में क्या है, एक एंडोस्कोप होता है, एक दूरबीन होती है जिसमें नोज़ में डालने से आपको मॉनिटर पे एंटायर अंदर का नोज़ विजुलाइज हो जाता है और हमें ये पता लग जाता है कि देखो ये आपके जो है साइनस में पॉलिप्स हैं, मांस बना हुआ है या इसमें कितना ब्लॉकेज है। दोस्तों इसके अलावा उसके बाद में एक जो कन्फर्मेटिव आपको जो डायग्नोसिस है वो है सीटी स्कैन, यानी एक जो सीटी स्कैन यहाँ जो पैरानेजल साइनस है नोज़ के आसपास उसका कराया जाता है। उस सीटी स्कैन की सहायता से हमें ये पता लगता है कि आपके जो नोज़ के बीच में जो हड्डी है उसका डेविएशन कितना है, आपके जो साइनस हैं उनमें जो है वो कौन-कौन से में पॉलिप्स बने हुए हैं, कौन-कौन से में रसोली बनी हुई है। यहाँ पे हमारे मैक्सिलरी साइनस होते हैं, यहाँ पे हमारे एथमॉइड साइनस होते हैं, यहाँ फ्रंटल साइनस होते हैं। सो, दोस्तों ये जो साइनस होते हैं, कई बार जो साइनस के अंदर एक पर्टिकुलर साइनस के कारण पर्टिकुलर प्रॉब्लम भी होती है। बहुत बार अगर आपके चीक के अंदर साइनस जो है और पार्टिकुलरली यहाँ जो गाल की हड्डी जो चीक के अंदर जो साइनस में इन्फेक्शन हुआ है उसमें आपका पस कलेक्ट हो गया या फ्लूइड कलेक्ट हो गया तो यहाँ पे चीक में पेशेंट को पेन रहता है। बहुत बार दोस्तों ये जो आपके फ्रंटल जो साइनस है अगर उसमें फ्लूइड भरा हुआ है तो जो है पेशेंट को करेक्टरिस्टिक यहाँ जो आगे का जो हिस्सा है सिर में उसको अमूमन पेन रहता है। पेशेंट कहता है सर मेरे को यहाँ हेडेक रहता है फ्रंटल एरिया में, आगे के एरिया में। सो ये कुछ चीज़ें हैं जिनसे जो है हमें ये पता लगता है। दोस्तों जब उसका डायग्नोसिस बन जाता है उसके बाद जो उसका ट्रीटमेंट है, उसका जो परमानेंट क्योर है, उसके लिए दोस्तों साइनस सर्जरी की जाती है। साइनस सर्जरी दोस्तों आ, सबसे पहले हम ये जान लें कि ये साइनस सर्जरी जो है वो एक endoscopic surgery है। इसमें बाहर से कहीं कोई चीर फाड़, टाँका पट्टी, दर्द निशान ऐसा नहीं होता। दोस्तों बहुत सारे लोगों में मिथ है और इस मिथ के कारण वो इलाज नहीं कराते। उनको ये लगता है कि मेरे साइनस सर्जरी करेंगे तो बाहर से नोज़ में चीरा लग जाएगा या बाहर से निशान नहीं आ, निशान आ जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं है। सो साइनस सर्जरी फर्स्ट, ये जो सर्जरी है वो अंडर एनेस्थीसिया होती है, इसमें पेन नहीं होता, इसमें आपको पता नहीं लगता और जो आपका जो सीटी स्कैन है उस सीटी स्कैन के माध्यम से जिस जिस भी साइनस के अंदर पॉलिप्स हैं, रसोली हैं, उनको एंडोस्कोपिक दूरबीन से पूरा का पूरा क्लीन कर दिया जाता है और जो है नोज़ का जो है ब्लॉकेज वो ओपन हो जाता है। दोस्तों ये एक बड़ी ही इम्पोर्टेंट बात है, लोगों में एक दूसरा मिथ और है कि ये जो साइनस सर्जरी है ये तो वापस हो जाती है, ये जो साइनस जो है इसकी वापस ज़रूरत पड़ती है, पोलिप वापस हो जाते हैं, ऐसा हमने सुना है। दोस्तों ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर साइनस सर्जरी को अच्छे जो है वो टेक्निक से, जो आजकल माइक्रोडेब्राइडर जो आता है दूरबीन से पूरा एंटायर अगर पोलिप निकाला जाता है तो अच्छी टेक्निक से किया जाता है और पेशेंट्स को जो दिए गई इंस्ट्रक्शन का बराबर फॉलो होता है तो ये वापस अमूमन नहीं होता। ये दिमाग से अपने को मिथ निकाल देना चाहिए, बट उसके लिए अच्छी टेक्निक से वो सर्जरी होनी चाहिए एंड पेशेंट भी अच्छा होना चाहिए, जो डॉक्टर उसको बताता है उसका फॉलोअप जो है जो है वो कंटिन्यू होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो पॉलिप है, साइनस समस्या है, वो क्या है कि नो नोज के अंदर जो आपको पॉलिप्स बन गए एलर्जी के कारण उसका ट्रीटमेंट है, बट एलर्जी का मैनेजमेंट पेशेंट्स को बाद में भी ज़रूरी होता है, जो कंटिन्यू आपको डॉक्टर की सलाह से लेना चाहिए। So uh, friends, I hope this information regarding the sinus management is helpful for you and you can share this information to your friends and family and colleagues just to create awareness about the management of the sinus problem. Thank you.